उत्तर पर्देश के हरदोई में लोगडाउन में सक्ति के बाद भी मस्जितों में नमाज पढ़ने का सिलसिला जारी है शुकरवार को मजीला थाना शेतर के अयारी गाउं की मस्जित में नमाज पढ़ रहे लोगों को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है और सभी के विरुद मुकदमा दर्ज करवाया गया है सभी का डोक्टरी पर्शिक्षन करा कर चालान किया गया अयारी गाउं में शुकरवार को मस्जित में नमाज अदा की जा रही थी इसकी जानकारी SDM वसीयो शहाबाद को हुई तो पुलिस के साथ मस्जित में छापे मारी की गई इसके बाद वहां तलाशी अभियान शुरू कर दिया गया नमाज पढ़ने वाले लोग भागने लगे लेकिन यहां से आठ लोगों को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है एसपी ग्यानन जे सिंग ने बताया कि सभी के विरूद 188 के तहट मुकदमा दर्जकर चलान कर दिया गया है हर दोई से समधाता शाही दलिकी रिपॉट पुलिस चपे चपे पे नजर अखे हुए और इस तरह के एक्टिविटी करने वाले किसी इवर्थ को बखसा नहीं है एसे ही लेटेस को बरे पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब करें एननेवाद